नमस्कार दोस्तों, आज का टॉपिक है कि क्या बुल रन खत्म हो चुका है और जिस हिसाब से पैसे बन रहे थे वो पैसे आने वाले टाइम पे नहीं बनेंगे, या मार्केट को देख करके क्या सिचुएशन हमें देखने को मिल रही है। ये टॉपिक चूज करने के पीछे कुछ मेन रीजन है, क्योंकि कमेंट सेक्शन में भर भर के कमेंट आ रहे हैं कि भाई बुल रन के अंदर इतना पैसा बन नहीं रहा, अभी तक तो इतने तगड़े रिटर्न बन रहे थे, अब रिटर्न बन नहीं रहे हैं। इसी के साथ साथ कुछ म्यूचुअल फंड जैसे क्वांट हो गया, निपॉन हो गया, यहाँ पर भी काफी सारे लोगों ने लास्ट तीन चार महीने में पैसे डाले हैं और उसके पैसे या तो बने नहीं है या कुछ लोगों के पैसे तो इवन नेगेटिव में जा रहे हैं। तो ये वीडियो इस वजह से मैं बना रहा हूँ। सो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, देखो बुल रन किसी को नहीं पता कि भाई कब शुरू होता है कब खत्म होता है। सो ऑफिशियली एज सच कोई डेट नहीं है जहां पे बुल रन हमारा शुरू शुरू हो रहा है या खत्म हो रहा है। लेकिन अगर आप मेरे से पूछोगे कि क्या मुझे लगता है कि बुल रन खत्म हो चुका है, नहीं भाई बिल्कुल भी नहीं। क्या अगर आप मार्केट को देखोगे कि बुल रन खत्म हो चुका है, सो नहीं, वहां पर भी देख करके नहीं लगता कि एज सच बुल रन खत्म हुआ है। ये हो सकता है कि हाँ थोड़ा टाइम करेक्शन चल रहा है, ये हो सकता है थोड़ा कंसोलिडेशन चल रहा है। इसके पीछे के कुछ मेन रीजंस हैं जो हम समझते हैं और जो हमने काफी बार डिस्कस करे हैं, लेकिन आज वो प्रैक्टिकली होते हुए आपको दिख रहा है। क्योंकि देखो मार्केट जो है ना वो मेनली दो तीन फैक्टर्स के ऊपर चलती है। सबसे पहला फैक्टर होता है लिक्विडिटी। अभी तक जो बाजार के अंदर ये बूम देखने को मिला था ये आया था बिकॉज ऑफ रिटेल पार्टिसिपेशन। अब आप पूछोगे कि भाई रिटेल पार्टिसिपेशन कम हो गया क्या? नहीं, रिटेल पार्टिसिपेशन कम नहीं हुआ है, रिटेल पार्टिसिपेशन स्टैग्नेट हुआ है। मतलब एक लेवल के पास जाकर के जो SIP अमाउंट है वो स्टैग्नेट हो चुका है, उसके आगे वो ग्रो नहीं कर रहा, वो स्टक हो चुका है एक जगह पे जाकर के। तो जो मार्केट के अंदर एकदम से एडहॉक चीज आई थी कि इतनी ज्यादा लिक्विडिटी मार्केट में कभी नहीं थी, वो चीज कहीं ना कहीं अब सर्टन होती गई है और मार्केट अब इस समय को, को डाइल्यूट कर रहा है, डाइजेस्ट कर रहा है। तो इस वजह से जो वन साइडेड रैली दिख रही थी आपको स्मॉल कैप मिड कैप में, वो कहीं ना कहीं रुकते हुए दिखी है। सेकंड मेजर रीजन कि एफआईआई वापस से सेलिंग कर रहे हैं इंडियन मार्केट को। अब इंडियन मार्केट में सेल करने के पीछे देखो बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे यूएस के इलेक्शन, जिसके बारे में हमने लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किया था। लेकिन इसी के साथ साथ एक और चीज आपको देखने को मिलेगी, कोई भी इन्वेस्टर कभी भी किसी भी इकोनॉमी में किसी कंट्री में क्यों इन्वेस्ट करता है, वो सिर्फ और सिर्फ तब इन्वेस्ट करता है जब वो इकोनॉमी उसे ग्रो करते हुए दिख रही है। और इकोनॉमी ग्रो कर रही है नहीं कर रही, ये कैसे पता चलेगा? ये पता चलेगा कि उसकी कंपनी के जो रेवेन्यूज है वो ताबड़तोड़ तरीके से बढ़ रहे हैं या फिर नहीं बढ़ रहे। अगर आप हमारे कुछ रिजल्ट्स की बात करोगे, जैसे टीसीएस इन्फोसिस हो गए, इनके रिजल्ट्स आए म्यूटेड थे, इवन डाउन साइड आपको देखने को मिला, यहाँ पे कोई बेनिफिट नहीं हुआ, सेल्स ग्रोथ नहीं बढ़ी, यहाँ पे नेट प्रॉफिट नहीं बना, सो एक मेजर इशू वहां दिखा। इसी साथ साथ अगर आप हमारी एफएमसीजी सेक्टर्स को देखोगे, जैसे नेस्ले हो गया, डी मार्ट हो गया, हिंदुस्तान यूनिलीवर हो गया, ये बड़े स्टॉक्स हैं, यहां पर भी ग्रोथ ऑलमोस्ट ना के बराबर है। हम बात करते हैं कि भाई हमारा इंडिया ग्रो कर रहा है लेकिन कंपनी ग्रो नहीं कर रही, तो इसका मतलब ये है कि इंडिया ग्रो नहीं कर रहा, ये सिर्फ और सिर्फ नंबर है, और नंबर किसी हो सकता है एक सेगमेंट के अंदर ग्रो कर रहे हो, बट ओवरऑल इकोनॉमी में ग्रोथ नहीं है। और जब भी आप एफआईआई की बात करते हो तो वो बड़ी कंपनीज को मेजरली चेक करते हैं कि भाई इनके रेवेन्यूज आ रहे हैं नहीं आ रहे, क्योंकि यार कोई भी फॉरेन इंस्टीट्यूशन जो कि लाखों करोड़ों खरबों रुपए लेकर के आएगा इंडिया के अंदर, वो ये देखेगा कि क्या भाई ये सिर्फ और सिर्फ नंबर्स बन रहे हैं, वो जो नंबर गवर्नमेंट हमें दिखा रही है सेवन पॉइंट थ्री का, सिक्स पॉइंट थ्री का, और वो एक्चुअली में कंपनी के अंदर दिख रहे हैं, जो कि इस समय पे मिसिंग है। तो आप ये मान लो कि भाई एफआईआई का जो ट्रस्ट है वो भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा ढीला पड़ा है। इसी वजह से देखो कि जैसे ही रिजल्ट सीजन शुरू हुआ है तो जो सेलिंग है वो थोड़ी थोड़ी करके बढ़ चुकी है। हर दिन कहीं ना कहीं पांच हजार करोड़, सात हजार करोड़, नौ हजार करोड़ के आसपास की सेलिंग एफआईआई की साइड से दिख रही है। उसी को बैलेंस आउट करने की कोशिश कर रहा है डीआईआई, क्योंकि अभी भी वॉल्यूम तो है उनके पास, लेकिन आप ये समझो कि जब तक बाइंग ज्यादा नहीं करेगा डीआईआई तो मार्केट को सस्टेन नहीं कर सकता। इसी वजह से स्मॉल कैप आप देखोगे इतने गिर नहीं रहे और गिर रहे हैं तो संभलने की कोशिश कर रहे हैं, अदरवाइज अभी तक तो स्मॉल कैप बूस्ट हो चुका होता, रॉकेट बन चुका था, लेकिन आज की डेट में वो रॉकेट नहीं बन रहा। क्यों? क्योंकि एफआईआई की जो सेलिंग है उसी को डाइजेस्ट करने की कोशिश कर रहा है डीआईआई। अब एक और चीज है जिस पे ध्यान होना चाहिए जो कि है इंटरेस्ट रेट कट। काफी सारे लोगों ने इस पे वीडियोस बनाई, हमने भी वीडियोस बनाई, इंटरेस्ट रेट कट होगा पैसा बनेगा, लेकिन इंटरेस्ट रेट कट हुआ लेकिन यहाँ पे एफआईआई का पैसा नहीं आया। इवन अगर आप देखोगे तो कुछ टाइम तक आया, लेकिन उसके बाद जैसे जैसे यहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस बढ़ती गई, stock market को दे ले, stock market को लेकर के एक नेगेटिविटी बढ़ाने की कोशिश की गई हमारी गवर्नमेंट की साइड से, जहां पे एफएनओ को कहीं ना कहीं डीमोटिवेट किया गया कि भाई लोग ना करें, वहां पे जो वॉल्यूम थी उसको गिराने की कोशिश की गई, इसी के साथ साथ जो टैक्स थे वो बढ़ाने की कोशिश की गई। तो इससे भी एक नेगेटिव इंपैक्ट जाता है फॉरेन इंस्टीट्यूशन को कि भाई यहाँ की जो गवर्नमेंट है वो काफी ज्यादा पॉजिटिवली रिएक्ट नहीं कर रही है। सो ये भी रीजन है एफआईआई का ना आने का, क्योंकि वो भी आप देखो इंडियन मार्केट में पैसे डालते हैं क्योंकि वो कमा पाए। एक और मेजर रीजन है लिक्विडिटी खराब होने का कि जब भी बुल रन होता है बहुत सारे आईपीओ आते हैं। अब जब आईपीओ आते हैं तो उस केस के अंदर वो मार्केट से पैसा सक इन करते हैं, बिकॉज जो लिक्विडिटी थी वो अलग अलग स्टॉक्स में जा रही थी, लेकिन उसके बाद जैसे ही आईपीओ आया थोड़ा सा पैसा आईपीओ भी ले गया। तो जो नॉर्मल स्टॉक्स जो चल रहे थे, जो लीडर थे, वहां पे लिक्विडिटी कम हुई, तो इस वजह से वो कंपनी सक इन कर रही है stock market का पैसा, और इस वजह से भी लिक्विडिटी जाती है। इसी वजह से आप देखोगे बुल रन के अंदर काफी सारे वाहियात आईपीओ आते हैं, बट उनको भी वैल्यूएशन हाई मिलते हैं। क्यों? क्योंकि बुल रन में हर इंसान को लग रहा है जहां पर भी पैसा डालूंगा वहां पे पैसा बनता रहेगा। सो अगर आप मेरे से पूछोगे मोटे मोटे तौर पे तो ये कुछ मेजर रीजन है जिस वजह से मार्केट कंसोलिडेट या फिर डाउन साइड दिख रही है। बट इन सारी चीजों को देख करके लगता नहीं है कि भाई बुल रन खत्म हो चुका है। बुल रन के अंदर डेफिनेटली शांति आई है। बुल रन जहां पे पहले रिटर्न बन रहे थे वहां नहीं बन रहे बुल रन में, लेकिन मुझे ये लगता है आने वाले टाइम पे पैसा बनेगा। ऑप्टिमिस्टिक रहना चाहिए बिकॉज पैसा तो शेयर बाजार ही बनाएगा और अभी आने वाले टाइम पे और बनेगा। तो अच्छे स्टॉक्स अच्छे म्यूचुअल फंड में रहेंगे तो हम काफी अच्छा पैसा बना पाएंगे। अब चलते हैं क्यूएनए की साइड। दिलीप सिंह जी का कमेंट है, ये कह रहे हैं ट्रस्ट स्मॉल कैप एनएफओ कैसा है? यार क्यों करना है, मतलब ठीक है एनएफओ एक आधी सही होते हैं, बट ये ट्रस्ट के मतलब स्मॉल कैप के एनएफओ एनएफओ पे मत डालो यार। देखो ऑलरेडी ट्राइड एंड टेस्टेड इतने सारे म्यूचुअल फंड हैं इंडियन मार्केट में, आप क्या कर लोगे इसके एनएफओ में पैसे डालने के लिए? एनएफओ को आईपीओ से कंपेयर मत करो मेरे भाई, ठीक है। तो एनएफओ पे मत डालो क्योंकि पता नहीं है डाउन साइड कैसा होगा। सो प्लीज प्लीज दूर रहो, बहुत ज्यादा एक्साइट नहीं होना होता एनएफओ को। 90% एनएफओ, 95% एनएफओ को अवॉइड ही कर दो, बहुत एक्साइटमेंट हो इनको लेकर के। रमजान राज का कमेंट है, ये कह रहे हैं please keep inform on defence sector mutual funds. भाई मैं क्या इन्फॉर्म करूं, शायद मैं तो चीख चीख के इतनी म्यूचुअल फंड वाली वीडियोस में बोला कि डिफेंस छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो, डिफेंस में कुछ नहीं रखा मेरे भाई।
आप ये समझो कि जो गवर्नमेंट है अब उसका ही इंटरेस्ट नहीं है डिफेंस वाले स्टॉक्स की साइड, तो वो आपको कैसे पैसा बना करके देखिए। देखो जब भी आप मार्केट, जब भी आपको stock market में पैसा बनाना है तो गवर्नमेंट का जहां फोकस एरिया है वहां पे पैसा बनता है। और ये मैंने लास्ट दो तीन चार साल में खुद भी सीखा है। मुझे लगता था कि भाई मैं तो सिर्फ फंडामेंटल देख करके <laughs> पैसा बना लूंगा, सिर्फ फंडामेंटल से भी पैसा नहीं बनता, गवर्नमेंट का इंटरेस्ट भी देखना पड़ता है। सो आप देखो कि भाई इस समय पे कुछ खास इंटरेस्ट है नहीं गवर्नमेंट का। डिफेंस का जो बजट था उसके अंदर भी थोड़ा सा you know कम ही करा है बढ़ाने की जगह, और उनका काम हो गया, उन्हें इलेक्शन जीतना था वो इलेक्शन जीत चुके हैं। अब भूल जाओ डिफेंस को और पीएसयू को। और ये सेक्टोरल इन्वेस्टिंग है ना कि जो कह रहे हैं लॉन्ग टर्म में पैसा बनेगा, लॉन्ग टर्म में भाई सेक्टर में लॉन्ग टर्म में फंस जाता है इंसान, क्योंकि सेक्टर्स चार चार साल नहीं चलते और आप डाउन साइड खरीदते रहोगे तो कब तक खरीदोगे। तो आप ये समझो ये सेक्टर फ्लेवर से जा चुका है, पीएसयू फ्लेवर से जा चुका है। तो स्टॉक्स इसके अंदर के फिर भी ठीक है, अच्छे हैं, बट वैल्यूएशन हाई, ऑर्डर बुक के ऊपर जो ग्रोथ हुई थी वो हो गई। कहाँ फंस रहे हो डिफेंस के अंदर, आपकी मर्जी आप इन्वेस्ट करना चाहो। मेरी साइड से तो बिग नो है कि भाई कुछ ही नहीं होने वाला इसमें, डिफेंस को छोड़ दो, मत तो सोचो सौ परसेंट के रिटर्न बनेंगे, नहीं बनते ऐसे रिटर्न मेरे भाई। मनोज कुमार कमेंट कह रहे सारसा का शेयर तो आज ही निपट गया। तो भाई ये देखो माइक्रो कैप टाइप की कंपनी है, मतलब एक हजार करोड़ डेढ़ हजार करोड़ की कंपनी है, ये ऐसे ही होती है, अपर सर्किट पे अपर सर्किट, लोअर सर्किट पे लोअर सर्किट, इसमें कोई इश्यू नहीं है क्योंकि लिक्विडिटी कम होती है तो अपर सर्किट लोअर सर्किट मारना आसान होता है। और जब से इसका आईपीओ लिस्ट हुआ था ये अपर सर्किट में था। अगर आप मेरी आज सुबह वाली वीडियो देखोगे तो मैंने बोला था जैसे ही अपर सर्किट खुलेगा उस पर डिपेंड करता है कि आप कहां पर होगा। तो अपर सर्किट खुला, लोअर सर्किट लगा। सो देखो अभी थोड़ा कंसोलिडेट होने दो, आईपीओ आया इतनी जल्दी हाथ पैर छोड़ करके घुस जाना एक गलत बात है। मैंने सुबह ही बोला था ये वॉच लिस्ट में होना चाहिए आपका, थोड़ा सा वेट एंड वॉच करना चाहिए इसमें। आप देखो बजाज हाउसिंग बजाज हाउसिंग फाइनेंस के साथ क्या हुआ भाई, यही हुआ, अपर सर्किट लगा फिर लोअर सर्किट लगा और फिर बर्बाद हो गई कंपनी नीचे आ गई, राइट। तो कंपनी अच्छी है, वैल्यूएशन देखना है, कंपनी सॉलिड कंपनी है, जो सॉल्यूशन है, इलेक्ट्रॉनिक सॉल्यूशन है, अच्छी कंपनी, फंडामेंटल्स अच्छे हैं, बट थोड़ा टाइम दो, मार्केट को डाइल्यूट करने दो, जिन लोगों को घुसना जिन लोगों को निकलना आराम से निकलने दो, घुसने दो, फिर एक महीने दो महीने बाद वापस से जब ये एक रेंज में रेंज बाउंड करेगी ना तब इसमें इन्वेस्ट करेंगे। एक प्राइस डिस्कवरी फेज होता है जो नॉर्मली एक साल के आसपास होता है, बट हाँ कम से कम एक डेढ़ महीना तो दे ही सकते हैं हम ऐसे स्टॉक्स को। सो नॉर्मल है ये, इतना ऊपर नीचे होना माइक्रो कैप कंपनी में ऐसे ही होता है। अखिल जी का कमेंट, अखिल जी का कमेंट है, ये कह रहे हैं सर अभी स्मॉल कैप में lumpsum करना ठीक होगा क्या, कौन सा स्मॉल कैप अच्छा होने वाला है? इनका मोतीलाल ओसवाल मिड कैप है, निप्पॉन इंडिया लार्ज कैप है, क्वांट का मिड कैप है और एक फ्लेक्सी कैप है। तो अभी lumpsum कर सकते हैं पांच साल के लिए? नहीं भाई नहीं, मतलब आ, पांच साल के लिए अगर आपका पॉइंट ऑफ व्यू सात आठ साल का तो करो। देखो मुझे लगता है पांच साल में ना स्मॉल कैप आपको गिरते हुए दिखेंगे। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, देखो डेढ़ दो साल स्मॉल कैप को हो चुके हैं, सौ परसेंट से ज्यादा एक सौ बीस, एक सौ चालीस परसेंट के आसपास का रिटर्न वो दे चुके हैं आपको। अब आप ऑल टाइम हाई पे बैठे हो, यहाँ पे इन्वेस्ट करोगे नेक्स्ट फाइव इयर्स के लिए, मार्केट मुझे लगता है जो गिरेगी, और ये इस वजह से लगता है क्योंकि लिक्विडिटी फ्लो आएगा ना, इंजेक्ट होगा, तो एक और बार मार्केट भागेगी यहाँ से, फिर वो जो मार्केट के अंदर लिक्विडिटी है वो डाइल्यूट होगी और वापस से फिर बाजार नीचे की साइड जाएगा ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव एंड के आसपास। पर्सनली मेरा मानना ये है, थोड़ा कम ज्यादा हो सकता है बिकॉज कोई भी प्रेडिक्ट तो कर नहीं सकता। सो पांच साल में मुझे लगता है आपका, आपके जो रिटर्न है वो कम ही दिखेंगे। बट अगर हाँ आपका पॉइंट ऑफ व्यू सात आठ साल का है, क्योंकि साइकिल चलती है मार्केट में, मार्केट दो तीन साल तक गिर चलता है ना, उसके बाद एक आधी साल गिरता है, फिर दो तीन साल तक चलता है, तो उस केस के अंदर आप ये चीज मान सकते हो आपका पैसा बन जाएगा। बट हाँ पांच साल से थोड़ा सा ज्यादा टाइम ही लेके चलना, मतलब ऐसा स्ट्रिक्ट रूल नहीं होना चाहिए भाई पांच साल में ही करना। तो अगर आप करना चाहो तो कर सकते हो, बट स्ट्रिक्ट रूल के साथ मत आना। विकास जी का कमेंट है, काफी टाइम से इनका कमेंट मिस हो रहा था क्योंकि बहुत कमेंट है रिसेंटली, तो वो मिस इसलिए हो रहा था। बट अभी तक वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, सबसे इंपॉर्टेंट है। सो विकास जी का, विकास जी का वापस से कमेंट पढ़ते हैं, ये कह रहे हैं इन्होंने इंडसइंड बैंक खरीदा है, सो क्या करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए या बेच देना चाहिए, फ्यूचर क्या है? अच्छा, इंडसइंड बैंक मत बेचो यार। इंडसइंड बैंक शायद बैंक कैटेगरीज में ना one of the best stocks में से है, वैल्यूएशन पर्सपेक्टिव से भी कम है और यहाँ पे अभी लोगों की नजर नहीं पड़ी है। इंडसइंड बैंक को आप होल्ड कर सकते हो, अच्छा स्टॉक है, इसके अंदर बेचने वाली कोई बात नहीं है। इंडसइंड हो गया, एक्सिस हो गया, आईसीआईसीआई हो गया, ये अच्छे बैंक है, इनको बेच के कुछ नहीं होगा। अभी बैंकिंग सेक्टर में इतनी ग्रोथ नहीं आ रही है, इंटरेस्ट रेट कट हो जाने दो, उसके बाद वेट करो, ये वापस से चलना शुरू करेंगे। सो बेचने की जरूरत तो नहीं है मेरे हिसाब से, अच्छा स्टॉक है सर। सो ये कुछ क्वेश्चन थे जो मुझे आज की वीडियो के अंदर लेने थे। वीडियो पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.